दुनिया भर के बाजारों से आज है मिले जुले संकेत और कल की तेज गिरावट के बाद भारतीय बाजार हल्की तेजी के साथ आज शुरुआत करने के लिए देते हुए संकेत। वायदा कारोबार की हफ्ते की एक्सपायरी के दिन कैसा रहेगा ट्रेड और क्या होगा एक्शन, इस पर है फोकस। स्वागत है आप सबका शेयर बाजार।
वीकली एक्सपायरी का सेशन है। कल थोड़ा हमने Global Markets का मूड सुधरते हुए देखा, बट आज की चाल कैसी रहेगी, कहां पर बाजार का रहेगा फोकस, आइए जानते हैं अनिल जी के साथ। बताएं सर आज के ट्रिगर्स।
ट्रिगर्स दीप अमेरिका से आते हुए दिख रहे हैं और उतार चढ़ाव के बीच अमेरिकी बाजार हरे निशान में बंद होने में कामयाब रहे। सेंचुरी लगाकर बंद हुआ है डाउ 133 अंक, दो दिनों के बाद तेजी होती हुई दिखी है। फेड का फोकस महंगाई पर और ब्याज दरें बढ़ाने पर बिल्कुल साफ साफ नजर आ रहा है। इसका विस्तार से करेंगे विश्लेषण। कच्चा तेल लगातार दो दिन बड़ी तेजी से घटता हुआ नजर आया और उम्मीद के विपरीत अठहत्तर डॉलर के करीब नीचे की तरफ लुढ़कता हुआ नजर आ रहा है। ये एक अच्छा संकेत है। क्वार्टरली अपडेट का सिलसिला बिल्कुल लगातार बना हुआ है। बजाज फाइनेंस, आरबीएल, मैरिको जैसी कंपनियों के क्वार्टरली अपडेट आते हुए दिखे, इनका भी करेंगे आपके लिए विश्लेषण। तो एक्शन तो आज भी भरपूर है इन सब के बीच में इस साल की पहली वीकली एक्सपायरी भी।
बिल्कुल सर, साल की पहली वीकली एक्सपायरी है और हमारा फोकस उस पर भी रहेगा। बट एक दो चीज़ें हैं जिस पर आपकी बात आए थे। सबसे पहले तो आपको एक कॉम्प्लीमेंट करना है सर, क्योंकि पिछले आ, साल आई थिंक सितंबर में ओपेक ने कहा था कि हम प्रोडक्शन और काटेंगे, और तब एक पैनिक रिएक्शन आया था 95 के आसपास तब कच्चा तेल।
करेक्ट, 95 96 डॉलर आया था।
तब आपने कहा था कि इससे घबराना नहीं है, ये दिखा रहा है कि ओपेक को चिंता आ गई है आने वाले समय में डिमांड को लेकर।
हम्म,
तब से फिर 100 के ऊपर गया नहीं कच्चा तेल और कल 80 के नीचे आ गया, पाँच डॉलर गिरा।
गया नहीं वापस से।
इनफैक्ट तीन दशक में साल की सबसे खराब शुरुआत आप कच्चे तेल में दो तीन दिनों में इतनी भारी गिरावट हुई है।
तीस सालों में सबसे खराब। और इसके पीछे फंडामेंटल कारण ज़्यादा दिखने दी। क्या होता है आ, किसी भी एसेट क्लास में स्पेशली कच्चे तेल की जब हम बात करें तो बढ़ने या गिरने के दो कारण होते हैं। एक कोई खबर जी हो रहा है आ, कि दो देश कच्चा तेल उत्पादन करने वाले लड़ रहे हों, या कोई एक देश कच्चा तेल उत्पादन करने वाले से लड़ रहा हो, उसकी वजह से दाम एकदम से बढ़ जाए, या अचानक से कभी कोई आंधी तूफान आ जाए और उसकी वजह से कभी कभी सप्लाई डिसरप्शन हो जाए या डिमांड अचानक से बढ़ जाए।
जी।
ये सब है ना टेम्परेरी है, थोड़े समय के बाद ये रहते नहीं है।
राइट।
परमानेंट क्या रहता है, लंबे समय तक क्या रहता है, वो है डिमांड और सप्लाई। तो अगर अच्छा सप्लाई भी आपके हाथ में कंट्रोल में है काफ़ी हद तक, या आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं, डिमांड का क्या?
हम्म। डिमांड का क्या?
सो, ऐसे में अगर डिमांड ही कम हो रही है, रिसेशन के खतरे हैं और उसकी वजह से जो दबाव बनता है वो फंडामेंटल कारण का होता है और वो लॉन्ग लास्टिंग होता है। और यही वजह जो आप कह रहे हैं कि पिछली बार सप्लाई कम करके ओपेक ने कोशिश की कि हम भाव को ऊपर ले जाएं, हो नहीं पाया, पचानवे छियानवे Dollar पर आकर अटक गया, सौ Dollar भी पार नहीं हुआ।
हम्म। बिल्कुल नहीं हुआ।
सो तब से आप देखिए कच्चा तेल बीच बीच में कोशिश करेगा ऊपर आने की, लेकिन वो टिक नहीं पाता। और टिक नहीं पाने के पीछे कारण यही है कि अभी तक चाइना की डिमांड खुली नहीं है, करेक्ट। और दूसरा ग्लोबल रिसेशन के जो खतरे हैं उसको देखते हुए डिमांड कम होने की आशंका है।
हम्म।
अब कच्चे तेल को संभालने के लिए फंडामेंटल कारण यही हो सकता है कि जब चाइना ओपन अप होने लगे तो लगेगा कि ये वापस से डिमांड आएगी, तो वहाँ से कच्चा तेल गिरना रुक जाएगा, थोड़ा बढ़ सकता है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि अगर किसी भी तरह से रशिया का जो तेल है उस पर रेस्ट्रिक्शन पूरी तरह से लग जाए किसी न किसी तरह, डायरेक्टली इनडायरेक्टली जैसे भी, तो वो डिमांड आप वो भाव बढ़ा सकता है, लेकिन वो टेम्परेरी होगा क्योंकि रशिया परमानेंट ऑयल प्रोड्यूस करना बंद करेगा नहीं, और जो लोग रशिया से खरीद रहे हैं जैसे कि हम, वो हम परमानेंट बंद करेंगे नहीं, सो वो टेम्परेरी होगा।
हम्म। करेक्ट। हम्म। टेम्परेरी होगा। हम्म। वो खरीदना शुरू। एग्जैक्टली।
लेकिन चाइना का ओपन अप होना ये एक फंडामेंटल कारण होगा जो आगे बढ़ा सकता है।
हम्म।
जब तक ये दोनों चीज़ें नहीं होती तब तक कच्चे तेल में तेजी है ही नहीं, तब तक कच्चे तेल में तेजी नहीं है।
हम्म। है ही नहीं।
जब तक ये दोनों चीज़ें नहीं होती तब तक इसको धीरे धीरे नीचे ही जाना है।
हम्म।
बीच बीच में कभी मूड बना लेगा, छलांग लगा लेगा, वापस नीचे आ जाएगा। आप सोचो कच्चे तेल को डर किस चीज़ का था कि चलो आ, आ, मतलब कोविड के केसेस बहुत आ रहे हैं तो रेस्ट्रिक्शन बढ़ेंगे, ठीक है, रेस्ट्रिक्शन बढ़ेंगे तो चाइना में डिमांड कम होगी तो नीचे जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आज अब कोई बात कर रहा है, दो हफ्ते पहले हम सत्रह आठ सौ पे थे, सब लोग हाय तौबा कोविड कोविड कोविड, आप कोविड से डर नहीं रहे हो।
नहीं।
अरे मार्केट गिर गया इसका मतलब थोड़ी कि कोविड आ गया है।
करेक्ट सर,
आज किसी कोई जनरल न्यूज़ चैनल में देख लीजिए कोई कोविड के बाद हम सत्रह आठ सौ सत्रह नौ सौ पर यही कहते हैं अरे भाई मत डरो, दो साल पहले से अभी हम ज़्यादा मेच्योर हैं, दो दो तीन तीन वेव देख लिए, आपको हमको सबको समझ में आता है कि कोविड से कैसे निपटना है।
नहीं चल रहा। हम्म। हम्म। जी।
तब पहली बार था ज़िंदगी में, सोचा नहीं था, देखा नहीं था कोविड क्या होता है।
एग्जैक्टली।
अब इतना देख चुके हैं, वैक्सीन लगा चुके हैं, लगवा चुके हैं, हमारा हेल्थ केयर सिस्टम पहले से ज़्यादा तैयार है।
एग्जैक्टली।
अगर 2020 जितना ही 2022 में डरोगे तो फिर सीखा क्या?
सीखा क्या? बिल्कुल सर।
करेक्ट।
हम्म।
सो आज दो हफ्ते बाद कोई बात नहीं करता।
कोई नहीं कर रहा।
सो कच्चे तेल में अगर तेजी होनी होती तो कोविड का रिस्ट्रिक्शन तो अब आज की तारीख में चाइना भी खत्म कर रहा है, फिर भी नहीं हो रही।
हम्म। यस।
इसका मतलब क्लियर कट है कि धीमे धीमे इसको नीचे जाना है।
हम्म।
अपसाइड धीमे धीमे कैप होती जा रही है, डाउन साइड की रिस्क खुलती जा रही है।
करेक्ट।
तो आई थिंक ऐसा भी नहीं कि कोई बहुत नीचे आ जाएगा, लेकिन मेरे हिसाब से अगर साठ से सत्तर की रेंज में भी आ जाए ना तो इंडिया के लिए तो बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छी है।
और अगर हम पचास Dollar के आसपास, I don't know exactly हम किस प्राइस पर रशिया से खरीदते हैं, लेकिन आज की तारीख में हमारा सबसे बड़ा इंपोर्ट कच्चे तेल का रशिया से होने लग गया और रशिया के लिए हम सबसे बड़े क्लाइंट है, करेक्ट।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और अगर वो दस Dollar भी सस्ता हमें देता है, पहले बीस Dollar का अंदाज़ा था, एग्जैक्टली क्या प्राइस पे मिलता है पता नहीं, लेकिन अगर दस Dollar भी सस्ता देता है तो दस Dollar किसने देखा?
हम्म। हम्म। हम्म।
दस Dollar भी बहुत बड़ी चीज़ है ना दीप।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ा फंडामेंटल सपोर्ट है जो हमारे काम आएगा।
हम्म।
एक दिक्कत की बात अभी क्या है बाजारों के लिहाज से कि हमने कच्चे तेल पर रिएक्शन देना छोड़ दिया है।
हम्म।
ये मैं वही बोल रहा था, आपने तो सितंबर के हिसाब से बोल दिया था, अगस्त सितंबर में बोल दिया था, अब अब गया।
नहीं, एक टाइम होता है दीप हर चीज़ का। हाँ, आपको याद हो हम बोल रहे हैं अस्सी Dollar आएगा तो आप मार्केट लाइफ टाइम हाई पर देखेंगे, और वो हो भी गया, अठारह आठ सौ आप जाके आ गए।
हाँ। हम्म। हो चुका है,
अब कच्चे तेल के गिरने पर डे टू डे बेसिस पे हमें रिएक्शन दे, हर चीज़ पे हर रोज रिएक्शन देना ज़रूरी भी थोड़ी है।
नहीं आएगा बिल्कुल सर।
मार्केट है अपने हिसाब से चलता है, तो कच्चा तेल ओवरऑल इकोनॉमी के लिहाज से, हमारी कंट्री के लिहाज से अच्छा है जो गिर रहा है, और गिरने के अपने फंडामेंटल रीजन है, और इन रीजन के दम पर दो चीज़ें ध्यान में रखनी, बहुत ज़्यादा बढ़ेगा नहीं, धीरे धीरे फिसलेगा, सिंपल।
हम्म। हम्म।
ये है, ये ये कंफर्ट वाला पॉइंट हो गया।
फिसलेगा, कंफर्ट वाला पॉइंट हो गया।
और मेन चीज़ ये कि हमारे लिए जो ब्याज दरें नीचे आनी है उसके लिए सबसे, आज देखिए एटीएफ के दाम कितने तेज़ी से घटाए सरकार ने, आता है ना इम्पैक्ट।
हम्म। साढ़े नौ हज़ार आता है।
साढ़े नौ हज़ार रुपये एटीएफ के दाम एक साथ घटाना छोटी बात तो नहीं, करेक्ट।
अच्छा नहीं है, बिल्कुल नहीं है,
अस्सी के नीचे आएगा, पेट्रोल डीजल के दाम कम होंगे ही, करेक्ट।
होंगे।
तो धीरे धीरे इसका इम्पैक्ट जो आता है ना, जो महंगाई कम करने के लिए, वो रोज पता नहीं चलता। रोज कब पता चलता है मार्केट ऊपर नीचे हो जाए कच्चे तेल पे, तो लगता है अरे वाह।
हम्म।
इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट, अगर इस कच्चा तेल घटने से मार्केट नहीं बढ़ रहा है, इसका मतलब उसका फायदा नहीं हो रहा।
हम्म।
फायदा तो हो रहा है, रोज पैसे कम देने पड़ते हैं Dollar में, और महंगाई धीरे धीरे कम होती है।
यस, वो है, दिख रहा है। बट एक चीज़ और है जहाँ पर आपकी राय लेनी है और फोकस करना ज़रूरी है, जो फेड बैठक के मिनट्स आए, हालांकि जो चेयरमैन साहब की कमेंट्री थी पिछले महीने ऑलमोस्ट इसी लाइन पर थी, कुछ भी अच्छा नहीं आया सर इन मिनट्स में। फिर भी कल शाम अमेरिकी बाजार ने नहीं रिएक्ट किया, आज सुबह शायद फ्यूचर्स इस पर रिएक्ट कर रहे हो, पता नहीं, ये जरा समझाएं इसके बारे में।
Same situation Deep last time हुई थी, आपको याद हो तो हमने एक ही चीज़ बोली थी, फेड चेयरमैन ने कुछ भी अच्छा नहीं करा, उस दिन मार्केट ऊपर थे।
हाँ, नहीं कहा। यस
ये ये कई बार इस ये चीज़ मुझे भी परेशान करती है और बहुत लोगों को परेशान करी।
जी।
अरे सब तो ख़राब बोला कि बस जब तक महंगाई काबू में नहीं आएंगे धीरे धीरे ब्याज बढ़ा ब्याज दरें बढ़ाते रहेंगे, इस साल तो भूल जाओ कि ब्याज दरें घटेगी।
हम्म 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 यस यस नहीं घटाएंगे, नहीं घटाएंगे।
यही बोला ना इस फेड चेयरमैन ने कि घटाएंगे नहीं 2023 में, हमारे हम पॉलिसी टाइट रखेंगे, दो परसेंट तक लाएंगे महंगाई।
हम्म
अरे भाई मजाक कर रहे हो, सात से दो परसेंट जान निकल जाएगी, है ना, लेकिन बोल रहे लाएंगे दो परसेंट तक, है ना।
बुरी हालत हो जाएगी, निचोड़ दोगे आप। हम्म करेंगे। हम्म
सब चीज़ तो खराब बोल रहे हैं, फिर बाजार क्यों बढ़े?
हम्म
अब इसका जवाब मेरे पास भी नहीं है और किसी के पास भी नहीं है।
हम्म
पिछली बार भी सेम सिचुएशन हुई थी, ऐसा ही हुआ था, हमने बोला कि नहीं बढ़ने चाहिए। नेक्स्ट डे बाजार का रिएक्शन आया, याद है आपको?
आया था। हम्म याद है।
नेक्स्ट डे फिर अचानक से लोग हाँ हमको तो गिरना था, बढ़ के से गए,
कैसे हो गया? हाँ हुआ था ये। यस यस।
है ना। सो जरूरी नहीं कि बाजार उसी वक्त रिएक्शन दे जब आप चाहते हैं, वैसा का वैसा दे जैसा आप हम चाहते हैं।
हम्म हम्म
कई बार क्या होता है, किसी पॉलिसी में, किसी खबर में, किसी इवेंट में जाने के पहले आ, आपकी पोजीशन अलग तरह से होती है।
हम्म
अब वो पोजीशन शॉर्ट थी, लॉन्ग थी, मिनट्स को देख के पहले से लोगों को डर था, तो शॉर्ट करके हल्के होके गए, करेक्ट।
हम्म हम्म
सो ऐसी सिचुएशन में चीज़ें अलग हो सकती है।
हम्म
सो आई थिंक पोजीशन और न्यूज़ रिएक्शन दोनों में हर वक्त तालमेल और समन्वय होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, और यह हमेशा चलेगा।
हम्म
और तभी तो मार्केट की वो डे टू डे वाली रिस्क है, ओवरनाइट वाली रिस्क है कि आप जो सोचते हो, अब कायदे से देखा जाए तो कल जो शॉर्ट करके गया उसके लिए तो ड्रीम सिचुएशन है।
करेक्ट सर। हम्म हम्म।
कल आप अठारह एक सौ के नीचे बंद हुए छः दिन बाद, <laughs> ऊपर से फेड ने सब कुछ खराब बोला, तो कायदे से अगर आज आप डाउ को दो तीन सौ नीचे देखते यहाँ पचास सौ नीचे खुल जाते तो कोई बड़ी बात नहीं, सब बोलते हैं हाँ रीजनेबल है।
हम्म। फेयर होता फेयर होता हम्म रीजनेबल है।
लेकिन यही चीज़ है जो बाज़ारों को कई बार आपकी सब चीज़ें जैसा आप सोचते हो वैसे भी होता है, फिर भी मार्केट का मूवमेंट कुछ और होता है।
हम्म
और कोई बड़ी बात नहीं, पैंतीस ऊपर दिख रहा है, पैंतीस नीचे खुल जाए, you never know.
हम्म
So I think जो फेड ने कहा है उसको सिर्फ बाजार के रिएक्शन से हटाकर अगर आपको देखना है तो 2023 के लिए आपके लिए संकेत बहुत साफ है इस मीटिंग में कि आपको कोई बहुत अति उत्साहित होकर फेड की मीटिंग में, फेड के मिनट्स में कोई अच्छी चीज़ ढूंढने की कोशिश ही न करे, कोशिश ही ना करे, ढूंढने से मिलेगा भी नहीं।
हम्म हम्म ना करें, ना एग्जैक्टली हम्म है ही नहीं।
हाँ हाँ, दिन के उजाले में टॉर्च लगा के ढूंढेंगे तो नहीं मिलेगी।
करेक्ट, समझ गया। हम्म है ही नहीं, करेक्ट सर, बिल्कुल।
हाँ, मतलब कुछ अच्छा बोले तब तो बताए ना, अगर, अगर बोलेंगे तो हम क्यों नहीं बताएंगे। सो आई थिंक फेड की कमेंट्री बहुत ही मतलब डराने वाली है, जैसा कि उन्होंने तब कहा था, मिनट्स में भी वैसा ही है।
मिनट्स में भी वैसा ही है।
So I think tough time है अमेरिका के लिए, इसमें कोई डाउट नहीं। तो जल्दी से अमेरिका की सिचुएशन, पहले जो लोग सोचे थे कि जल्दी ब्याज दरें पीक आउट हो जाएगी,
हम्म
फिर तीन चार छः महीने थोड़ा हम टाइम पास करेंगे, न्यूट्रल हो जाएंगे, साल के अंत में काटना शुरू कर सकते हैं, तो ये चीज़ें ना खींच रही है।
हम्म हम्म हो नहीं रहा वो जो
हाँ, बट एक चीज़ जो है मैं अच्छी तो नहीं कहूँगा, लेकिन जो न्यूट्रल है वो ये कि फेड ने कहा हम डेटा ड्रिवन है, जो डेटा दिखेगा उसके हिसाब से डिसीजन लेंगे।
हाँ हम्म करेक्ट
तो अगर डेटा में अगर जल्दी से इन्फ्लेशन कम आ जाए किसी भी वजह से <coughs> और थोड़ा रिलीफ वाले संकेत आए तो फेड अपना स्टैंड बदल भी सकता है और उनको बदलने में कोई शर्म भी नहीं है।
हम्म बदल भी सकता नहीं जी
ये अच्छी बात है कि हमने अगर ये बोल दिया तो हम पत्थर की लकीर है, ऐसा नहीं, अगर डेटा ठीक हुआ तो वो बेहतर भी हो सकते हैं। ये सिर्फ हमारी उम्मीद है, उम्मीद है, <laughs> बाकी होगा क्या ईश्वर जाने,
हम्म हम्म क्योंकि एक साल पहले इसी समय फेड कह रहा था कि इन्फ्लेशन की तो हमें चिंता ही नहीं है, चिंता ही नहीं है, और उससे फिर देखिए क्या हो गया था।
चिंता ही नहीं। हाँ हाँ हाँ, वैसा ही है, बहुत दूरदर्शी हम।
<laughs> ठीक है सर, चलिए तो रही Global Markets की बात।
<laughs>
हमारे बाजार में हाँ कौन, हाँ नहीं
नहीं नहीं है दूरदर्शी दीप फेड, मतलब कम से कम हफ्ते दो हफ्ते महीने दो महीने आगे तक का तो देख लेते हैं।
देख लेते हैं, उसके बाद का पता नहीं।
<laughs>
अच्छा आ, हमारे बाजार के बारे में बताइए सर। आ, एक तो थोड़ा जो कल के बाद आज का रिएक्शन आ सकता है, SGX Nifty hold out कर रहा है, बट मोर इंपॉर्टेंटली कल क्या हुआ, क्योंकि ग्लोबली कुछ इतना खराब नहीं था, पॉजिटिव ही थे, हम क्यों इतना गिरे और अब क्या करना है?
कल का सेशन दीप एक आई ओपनर सेशन था।
अच्छा,
दो दिनों की तेजी के बाद कल हम अकेले गिरे ढंग ढांग से, पूरी दुनिया में जम के गिरे, और गिरने में भी कोई दिक्कत नहीं, किसी भी लेवल से हमने ढंग का सपोर्ट लिया नहीं, करेक्ट।
यस, हम्म हम्म
और अगर कल के बाजार में आप पूरा कारण ढूंढने जाएंगे तो कारण सिर्फ एक है, एफ आई एस की ज़बरदस्त बिकवाली।
हम्म। हम्म।
कल की बिकवाली में कोई रिटेल का योगदान नहीं था, कोई लोकल फंड्स का योगदान नहीं था, किसी खबर का भी योगदान नहीं था, और कोई ऐसा भी लेवल नहीं कि जहां से आप बिल्कुल ही जोर से घट जाए।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
नो डाउट अठारह दो सौ, दो सौ पचास जब सत्रह आठ सौ से हम रिकवरी थी तो वो पहला टारगेट था।
था।
तीन चार दिनों से हम उसको पार करने की कोशिश कर रहे थे, नहीं हो पाए।
हम्म।
तैंतालीस पाँच सौ को पार करने की कोशिश तीन चार दिनों से बैंक Nifty भी कर रहा था, कुछ क्षण के लिए गया फिर गिर गया।
नहीं हो। हम्म। हम्म। हम्म।
सो इम्पोर्ट पहला इंपॉर्टेंट लेवल था, लेकिन उस लेवल पे ऐसा डर नहीं कि आप एकदम से एक तरफा बिना रीजन के, मतलब एक तो क्या होता है कोई खराब खबर है या ग्लोबल खराब हो रहा है, एशिया गिरा पड़ा है, तो अपने आप लोगों के मन में रहता है कि हाँ भाई जो ध्यान रखो है, बाहर ठीक नहीं है मामला, करेक्ट, या डाउ फ्यूचर्स बहुत घुस गए हो, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। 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 यस सर, यस। हम्म।
उसके बाद जब बिकवाली आती है, तेज आती है और किसी लेवल से सपोर्ट नहीं आता तो वो परेशान करने वाला होता है, जो कल का सेशन था।
हम्म।
तो कल के सेशन में पूरी की पूरी तरह से एफ आई एस की जो बिकवाली हुई छब्बीस सौ करोड़ की कैश में आंकड़ा, जबकि दो दिन पहले सबसे छोटा आंकड़ा था दो सौ करोड़ का, ठीक है, छब्बीस सौ करोड़ के ही इंडेक्स फ्यूचर्स और बाईस सौ करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स, तो बड़े दिनों बाद डायरेक्शनल तौर पर लगभग सात हजार करोड़ की बिकवाली जो कि बड़ी है, और आप अठारह एक सौ के नीचे बंद हुए।
बड़ा। यस सर, बिल्कुल बिल्कुल। इंडेक्स फ्यूचर्स बढ़िया।
अब व्हाट नेक्स्ट
हम्म।
करें तो क्या करें?
क्या करें?
कुछ नहीं, सिर्फ दो चीजों पर फोकस करना है, सिर्फ दो चीजों पर।
ओके। हम्म हम्म।
सत्रह आठ सौ नीचे, अठारह तीन सौ ऊपर, क्लियर है?
ठीक है, क्लियर है।
पाँच सौ पॉइंट की रेंज।
हम्म।
अठारह तीन सौ के ऊपर बंद होगा, निकलेगा, टिकेगा, बंद होगा तो फ्रेश और बड़ी तेजी सोचनी है।
हम्म।
सत्रह आठ सौ के नीचे जाकर बंद होगा तो फ्रेश और बड़ी आगे की कमजोरी मंदी सोचनी है। सत्रह आठ सौ से अठारह तीन सौ की रेंज में ये टाइम पास वाली जगह है, आपको हमेशा कंफ्यूज रखेगा। अठारह तीन सौ के अठारह दो सौ पचास के नज़दीक पहुंचेगा, ऐसा लगेगा कि भागने को तैयार है।
हम्म।
सत्रह आठ सौ के आसपास आएगा, ऐसा लगेगा कि बस गया काम से।
हम्म।
सत्रह आठ सौ को सत्रह सात सौ पचास सात सौ समझ लो, ज़्यादा बढ़िया है सत्रह सात सौ अठारह तीन सौ रेंज पकड़ लो, छः सौ पॉइंट की सत्रह सात सौ अठारह तीन सौ कर लीजिए, इसको सात आठ सौ की जगह सात सौ कर लीजिए, सत्रह सात सौ अठारह तीन सौ इस रेंज को अपने को ट्रेड करना है सिंपल।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
इस रेंज में दोनों तरफ वोलेटाइल रह सकता है।
हम्म।
<coughs> जब तक इस रेंज के किसी एक और बाहर ना निकले, आप इसको वोलेटिलिटी के साथ इस ट्रेडिंग जोन में मान के चले, बस इस फॉर्मूले से चलिए।
हम्म। ठीक है।
अगर आपका व्यू तेजी का है तो सत्रह आठ सौ तक बाय ऑन डिप्स का मार्केट है, और आपका व्यू मंदी का है तो अठारह तीन सौ तक सेल ऑन राइज का मार्केट है।
हम्म। ओके।
आप अपने व्यू के हिसाब से ले, लेवल और रेंज तय। अगर आप मंदी सोचते हैं तो आपको अठारह एक सौ पचास अठारह तीन सौ की रेंज में जब जब ऊपर मिले आपको बेच के ट्रेड करना है।
हम्म।
आप तेजी सोचते हैं तो सत्रह आठ सौ के आसपास सत्रह सात सौ के रेंज में जब जब मिले आपको बाय ऑन डिप्स करके तेजी सोचना है, बस सिंपल है।
हम्म।
इस रेंज में वॉलेटिलिटी हो सकती है जब तक कि कोई नया और बड़ा ट्रिगर आपको न मिले, बस यही।
Got it.
और और कोई तरीका मेरे पास में नहीं है, अगर किसी के पास में है तो आप अपने हिसाब से भी सोच कर कर सकते हैं। जो मुझे समझ में आ रहा है वो ये जनवरी का महीना है, बजट के पहले का महीना है। आमतौर पर जनवरी के महीने में हमने शुरुआत में ये कहा था कि ट्रेंड निकाल पाना बड़ा मुश्किल काम है, ट्रेंड है ही नहीं, होगा तो हम बताएंगे, नहीं है तो नहीं बता रहे हैं।
मुश्किल होता है, बिल्कुल बिल्कुल सर। हम्म। जी जी।
और इसके अलावा मुझे और कोई तरीका समझ नहीं आ रहा है कि इस मार्केट को अप्रोच कैसे करें, क्योंकि दो दिन आपको लगेगा तेजी हो रही है, एक दिन में एकदम खाया पिया निकल जाता है, वापस आपको लगता है अरे ये तो गया, मार्केट घूम जाता है, करेक्ट। सो इसलिए इसको ट्रेड करने का यही तरीका, सत्रह सात सौ सत्रह आठ सौ को आप समझो अच्छा सपोर्ट, अठारह दो सौ अठारह तीन सौ को समझो रुकावट की जगह, और इस हिसाब से आप ट्रेड करते हैं। जिनको डर लगता है, जिनको एक चीज़ जरूर कहूँगा, जिनको पिछली बार सत्रह आठ सौ पे बहुत डर लगा था और जिनको लगा कि दुनिया लूट गई है, और जिन्होंने जिस जिसकी ट्विटर पे ट्रोलिंग की, किसी की भी क्यों, हमारी नहीं किसी की भी क्यों, उन लोगों को अपनी पोजीशन कम कर लेनी चाहिए।
हम्म। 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 राइट, बिल्कुल।
अगर पिछली बार नहीं की तो कम से कम अब की बार कर लो।
हम्म, नहीं सेल कर, कर लीजिए, अब कर लीजिए। हम्म।
और और एज ए डिसिप्लिन अठारह एक सौ के नीचे बंद होना पहला संकेत है जो आपको कम ट्रेडिंग पोजीशन कम करने के लिए बोलता है।
हम्म। हम्म। कम करने के लिए बोलता है।
बयालीस आठ सौ के नीचे अगर बैंक Nifty बंद होता है तो वहाँ पर भी आपको पहला संकेत मिल जाएगा कि आपको अपनी ट्रेडिंग पोजीशन कम करनी चाहिए।
हम्म। गॉट इट, ठीक है। तो चलिए ये है आ रहा है। वैसे ट्रेडर्स के लिए मूड माहौल क्या है अभी? बाय ऑन डिप्स का है या थोड़ा सेल ऑन रैली करके रखें या फिर पूरा ही रहे?
मूड तो आप ही को बनाना है कि आपका लेने का मन है कि बेचने का मन है।
अच्छा, ओके,
बेचने का मन है अठारह दो सौ तीन सौ रेंज आती है, बेचना है। लेने का मन है सत्रह सात सौ सत्रह आठ सौ लेना है, और नहीं तो बीच में आप अपनी मर्जी आए जो करो।
उसी पर करना। अच्छा ठीक है, वो वैसा है थोड़ा, हाँ हाँ, राइट।
हाँ हाँ हाँ, वो देखो मन तो आपको ही बनाना पड़ेगा कि मुझे ट्रेड कैसे करना है, क्योंकि मार्केट ऐसे ही है।
हम्म हम्म
अगर क्लियर डायरेक्शन है तो बहुत अच्छी बात है कि अठारह हज़ार से अठारह दो सौ पहले जा रहा है कि सत्रह आठ सौ पहले आ रहा है, वो नहीं पता, करेक्ट।
हम्म।
सो इसलिए और एफ आई आज बेचें, दो दिन पहले तो ये लेने के मूड में आ गए थे, तो कल वापस इतना बेचेंगे नहीं बेचेंगे पता नहीं ना।
लेने मूड बिल्कुल आ रहे थे। हम्म हम्म।
सो इनका भी तो मूड स्टेबल नहीं है।
करेक्ट।
जिन चीज़ों से आप संकेत लेना चाहते हो उस, अब आप देखो कल की एक दिन की गिरावट में दीप पुट कॉल रेशियो आप देखिए एकदम हल्का हो गया।
हम्म हम्म।
आज वीकली एक्सपायरी के दिन इससे हल्के बाजार आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते। एफ आई की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन कितनी बची है? छत्तीस percent. Put call ratio Nifty point seven two, bank Nifty point six one.
पॉइंट सेवन टू
So आप खराब हुए, लेकिन खराब होने के साथ दो अच्छी चीजें भी आपकी कि भाई एफ आई बेच के कितना जीरो थोड़ी कर देंगे, छत्तीस परसेंट पे आ गए इंडेक्स इंडेक्स लॉन्ग पे और पुट कॉल रेशियो, तो नीचे आपको सपोर्ट भी मिलेगा।
हो गई, बिल्कुल हो गई। करेक्ट सर. यस.
तो ये रेंज में वॉलेटाइल रह सकते हैं मार्केट, क्योंकि किसी भी तरह के ट्रेडर का रिटेल ट्रेडर का भी मन क्लियर नहीं है, लेना है कि देना है।
नहीं है। हम्म।
जैसे ऊपर आते देते नहीं नहीं रखते हैं, वापस भाव तो आता ही है।
हम्म।
जिससे नीचे और यार बेच देते तो ठीक था।
करेक्ट सर
एफ आई भी दो दिन पहले ऐसा लगता है कि खरीदने वाले, दो दिन बाद ऐसा खाली एक डोमेस्टिक फंड है जो बेचारे स्टेबल होके छोटा छोटा अपने हिसाब से थोड़ा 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 लेते रहते हैं।
जो कर सकते हैं अपनी तरफ़ से हाँ करते रहते हैं।
बाकी तो किसी का दिमाग स्टेबल ही नहीं है, न एफ आई का है न रिटेल का है।
करेक्ट सर
तो जब नहीं है स्टेबल तो जैसा है मार्केट वैसा ही अप्रोच करो, क्यों ज़्यादा और एनालिसिस करने का है।
सही बात है। ठीक है सर अंडरस्टूड चलिए सर आज की स्टार्टिंग समझ से फिर स्टॉक्स की बात करेंगे।
ग्लोबल संकेत पॉजिटिव से न्यूट्रल साइड में, न्यूट्रल से पॉजिटिव साइड जो आपको रखना है वो रख लीजिए।
हम्म।
एफ के संकेत नेगेटिव हैं, लोकल फंड्स के संकेत पॉजिटिव साइड पर हैं। सेंटीमेंट मैंने थोड़ा नेगेटिव रखा है, लेकिन एफ एन ओ के संकेत पॉजिटिव रखे हैं क्योंकि लाइट मार्केट है। एफ आई की पोजीशन पर भी और पुट कॉल रेशियो पर भी ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। जब तक सत्रह आठ सौ सत्रह सात सौ के नीचे हम बंद नहीं होते पॉजिटिव रहेगा।
ठीक है।
सत्रह हज़ार नौ सौ पच्चीस अठारह हज़ार <coughs> पहला सपोर्ट जोन है आपके लिए। इसके ठीक नीचे सत्रह सात सौ पचहत्तर सत्रह आठ सौ पच्चीस मजबूत खरीदारी की जगह। यहाँ है तो एक बार शॉर्ट भी काटना चाहिए, खरीदना भी चाहिए। ऊपर अठारह एक सौ एक सौ पचास पहली रुकावट की जगह पार करके निकले तो अठारह हज़ार एक सौ पचहत्तर से अठारह हज़ार दो सौ पचास परफेक्ट जगह है जहाँ आपको थैंक यू वेरी मच करके जो भी आपके लिए खरीदने आए उनको पहले धन्यवाद दीजिए कि आप आए खरीदने, मेरे से लेके गए, थैंक यू.
हम्म। हम्म।
ठीक है, अब आइए बैंक Nifty. बयालीस आठ सौ के आसपास छोटा सा सपोर्ट है, मैंने इसलिए वहाँ पर लेवल नहीं लिया है, सीधा बयालीस पाँच सौ बयालीस छः सौ पच्चीस का लिया है।
हम्म।
ये पहला सपोर्ट जोन है और इसके ठीक नीचे बयालीस दो सौ पच्चीस बयालीस चार सौ खरीदारी करने के लिए बहुत ही बढ़िया अच्छी जगह है जहाँ पर चांस लिया जा सकता है। ऊपर में तैंतालीस एक सौ पचास तैंतालीस तीन सौ पहली रुकावट की जगह पार करके निकले तो तैंतालीस तीन सौ पचहत्तर तैंतालीस पाँच सौ पचहत्तर या चार सौ पचहत्तर जो भी रख लें, ये आपके लिए बिकवाली करने की परफेक्ट जगह है। तैंतालीस पाँच सौ के आसपास आप जितना भेजें सेफ है। अब आइए <coughs> आज के लेवल दे दूँ। अठारह हज़ार बयालीस पर आप Nifty पर हुए बंद, अठारह हज़ार पच्चीस सत्रह हज़ार नौ सौ पचहत्तर दो छोटे सपोर्ट लेवल हैं। सत्रह नौ सौ पच्चीस सत्रह आठ सौ पचास दो मीडियम लेवल है। सत्रह आठ सौ पच्चीस सत्रह सात सौ पच्चीस <coughs> माफ़ कीजिएगा, सत्रह आठ सौ पच्चीस सत्रह सात सौ पचहत्तर ये बड़े सपोर्ट लेवल के तौर पर।
हम्म। ठीक है।
ऊपर अठारह हज़ार बयालीस से ऊपर आपको निकलना है।
हम्म।
अठारह हज़ार पचहत्तर अठारह हज़ार एक सौ दो छोटे लेवल है।
हम्म।
अठारह एक सौ पच्चीस अठारह एक सौ पचास दो मीडियम लेवल है। अठारह दो सौ दो सौ पच्चीस दो सौ पचास फाइनल रुकावट के लेवल। बहुत क्रिस्टल क्लियर लेवल एकदम क्लियर है, दीप दिमाग लगाने की ज़्यादा जरूरत पड़ी नहीं। अब आइए बैंक Nifty, आप बंद हुए हैं बयालीस हज़ार नौ सौ पचास पर, बयालीस हज़ार आठ सौ पच्चीस बयालीस हज़ार सात सौ दो छोटे सपोर्ट लेवल है।
हम्म। जी।
बयालीस छः सौ पच्चीस बयालीस पाँच सौ दो मीडियम लेवल है। बयालीस चार सौ बयालीस तीन सौ और बयालीस दो सौ पच्चीस फाइनल सपोर्ट लेवल है। एक चीज़ जो और कहता हूँ वो ये कि ये सारे के सारे लेवल जो है वो स्पॉट लेवल है, कैश के लेवल है, फ्यूचर्स के नहीं है, ये ध्यान में रखिए।
कैश लेवल है। ठीक है।
अब आइए ऊपर की तरफ, बयालीस हज़ार नौ सौ पचास से ऊपर आप चलेंगे तो तैंतालीस तैंतालीस हज़ार पच्चीस तैंतालीस एक सौ पचास दो छोटे लेवल है ऊपर की तरफ रुकावट के।
ऊपर की तरफ़।
तैंतालीस दो सौ दो सौ पचास और तीन सौ मीडियम लेवल है। तीन सौ पचहत्तर चार सौ पच्चीस और चार सौ पचहत्तर फाइनल लेवल है।
Got it sir. Okay, तो 18,000 के नीचे के लेवल्स की बात हो रही है, सपोर्ट जोन की अगर आप बात करें वहाँ पर भी आ रहे हैं बाजार, रखें नज़र। बाकी डेटा तो आपने समझा दिया, एफआईएस की पोजीशन और सब। अब बताते हैं स्टॉप लॉसेस के बारे में सर, मौजूदा पोजीशन।
इंट्राडे छोटा स्टॉप लॉस रखना है, सत्रह नौ सौ पचास का रखिए। क्लोजिंग बेसिस पे अब सत्रह आठ सौ का होगा, क्योंकि आप सत्रह हज़ार आठ सौ छः की क्लोजिंग तेईस बारह को आपने दी है, वहाँ से आपने रिकवरी दी है, तो अब आपके लिए सत्रह आठ सौ आपका। जिनको छोटा रखना है अठारह हज़ार भी रख सकते हैं, सत्रह नौ सौ पचास रख सकते हैं, आपकी इच्छा पर आप चाहें तो छेड़छाड़ कर सकते हैं। अठारह एक सौ के नीचे बंद होने के बाद आपको छूट है छेड़छाड़ करने की, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी एक बार और चांस लें तो सत्रह आठ सौ का आप कर, अठारह हज़ार का लेकर चल सकते हैं, क्योंकि आठ ट्रेडिंग सेशन से आप अठारह हज़ार के ऊपर बंद हो रहे हैं। लेकिन अगर अठारह हज़ार के नीचे आज बंद हो तो फिर है ना, मैं और सोचूं और सोचूं मत करना, फिर लॉन्ग पोजीशन कम कर ही लेना।
हम्म
और फिर भी जिसको और ज़्यादा सोचना है तो सत्रह आठ सौ तो सोचते रहो फिर, और क्या है। बैंक Nifty एक ही स्टॉप लॉस है बयालीस आठ सौ, सिंपल, ज़्यादा रिस्क रखनी नहीं है, क्योंकि बड़े समय तक बयालीस आठ सौ हम करीबन करीबन सात ट्रेडिंग सेशन से इसके ऊपर बंद हो रहे हैं।
हम्म
अब इसके नीचे की रिस्क नहीं रखनी चाहिए, इंट्राडे भी और क्लोजिंग भी।
ठीक।
शॉर्ट साइड पर अठारह तीन सौ, चार दिनों से वही स्टॉप लॉस चल रहा है, ट्रिगर नहीं हो रहा है, दूर का है, यही रखना है। जिसको छोटा रखना है आप बदल लें। इंट्राडे क्लोजिंग अठारह तीन सौ। बैंक Nifty पर <coughs> तैंतालीस <coughs> माफ़ कीजिएगा तैंतालीस पाँच सौ क्लोजिंग तो बहुत क्रिस्टल क्लियर है। इंट्राडे का तैंतालीस छः सौ भी रख सकते हैं, कल का ही तैंतालीस पाँच सौ पचहत्तर के आसपास का। मेरे ख्याल से आज जितना नीचे तैंतालीस पाँच सौ भी काफ़ी है। किसी को छोटा स्टॉप लॉस रखना है शॉर्ट साइड पर तो आप छोटा भी कर सकते हैं, जो कि तैंतालीस दो सौ तीन सौ के आसपास कुछ भी हो सकता है, आप अपनी सुविधा से कम कर सकते हैं।
नई पोजीशंस पे आते हैं सर।
खरीदना चाहिए सत्रह सात सौ पचहत्तर, सत्रह आठ सौ पच्चीस, I don't know इस रेंज में आएगा नहीं आएगा, अगर आए तो इस रेंज में आपको लेना चाहिए। ये आपके लिए अच्छा सपोर्ट जोन है। सत्रह हज़ार सात सौ का आपका स्टॉप लॉस होगा। सत्रह नौ सौ पच्चीस, नौ सौ पचहत्तर, अठारह हज़ार, अठारह हज़ार पच्चीस और अठारह हज़ार पचास, ये पाँच लेवल काफ़ी है इसके लिए खरीदारी के लिए। दूसरा तरीका है एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए, अगर आप सत्रह हज़ार नौ सौ पचास नहीं तोड़ते हैं और वो स्टॉप लॉस लगाकर लेना चाहें तो उतनी रिस्क ले सकते हैं आप सत्रह नौ सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ, लेकिन स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट होगा और अगर इसके नीचे खुलते हैं या इसके नीचे जाते हैं तो तुरंत आपको अपनी लॉन्ग पोजीशन एग्जिट कर लेनी है डे ट्रेड के हिसाब से। अगर वो कर सकते हैं तो ही खरीदने, अदरवाइज नहीं। अठारह हज़ार पचहत्तर, अठारह एक सौ, एक सौ पच्चीस, तीन छोटे टारगेट हैं, एक सौ पचास, दो सौ, दो सौ पच्चीस और दो सौ पचास तक के टारगेट <coughs> ऊपर के आपके लिए खरीदारी के लिहाज से। बेचना जो चाहते हैं अठारह एक सौ पच्चीस से मूड बनाए कि मुझे बेचना है, टुकड़ों में बेच सकते हैं। अठारह दो सौ के आसपास तो एकदम सेफ है बेचने के लिए, दो सौ, दो सौ पच्चीस, दो सौ पचास मिल जाए तो कहने ही क्या। आज के माहौल में किसी को लगता नहीं कि वहाँ तक पहुँचेंगे।
करेक्ट।
शॉर्ट स्क्वीज होकर हो सकता है अठारह एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास आए, वहाँ पर मूड माहौल देखो। अब समझो सवा सौ पॉइंट नीचे आपका डाउ फ्यूचर है फॉर एग्जाम्पल, अभी तो पिचासी रह गया और आप अठारह हज़ार एक सौ पचहत्तर, दो सौ पे तो वही दे दीजिए, थैंक यू.
हम्म
अठारह एक सौ पच्चीस में भी थोड़ा शुरू कर दीजिए, करेक्ट।
करेक्ट।
लेकिन अगर डाउ फ्यूचर सौ डेढ़ सौ ऊपर हो जाए तो अठारह दो सौ के पहले नहीं देना।
हम्म।
तो वो माहौल देख के उस समय डिसाइड करना है। और आज क्या है, वीकली एक्सपायरी, ओवरसोल्ड मार्केट है, पुट कॉल रेशियो नीचे, दिन के दौरान एक झटका तो ऊपर का देगा, सुबह ही दे दे या दिन बाद में दे वो नहीं पता, लेकिन देगा जरूर, तब देना है, ठीक है।
आएगा आएगा, हम्म, देगा, तब देना है। गॉट it,
ये आपके लिए बेचने की बात है। अठारह तीन सौ का स्टॉप लॉस है, नीचे टारगेट आपके लिए अठारह हज़ार पचहत्तर, अठारह हज़ार पचास, अठारह हज़ार पच्चीस, तीन छोटे टारगेट है। सत्रह नौ सौ पचहत्तर, सत्रह नौ सौ पच्चीस और सत्रह आठ सौ पच्चीस तक के टारगेट के लिए बिकवाली करनी है।
गॉट it. तो अग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए खरीदारी का भी मौका मिलेगा, एक्सपायरी का दिन है, एक शॉर्ट कवरिंग आ सकती है, ओवरसोल्ड बाजार भी आपको थोड़े संकेत हैं, उसका आप फायदा ज़रूर उठा के चलिए। ओके, तो ये तो रही Nifty की बात। बैंक Nifty में भी ऐसे कुछ एक्शन होगा?
बिल्कुल बयालीस पाँच सौ, बयालीस छः सौ पच्चीस अच्छी जगह है जहां आप एक बार खरीदारी करने का सोच सकते हैं। दीप, समस्या एक ही है यहाँ पर, स्टॉप लॉस दूर का आ रहा है, बयालीस दो सौ के पैसे पहले मिल नहीं रहा।
हम्म
तो अगर आपकी उतनी रिस्क लेने की ताकत है तो ही खरीदे और ऑप्शन के जरिए खरीदे, है ना, क्योंकि स्टॉप लॉस दूर के निकल रहे हैं।
हम्म हम्म
टारगेट बयालीस सात सौ, आठ सौ पच्चीस दो छोटे टारगेट, नौ सौ पचास, तैंतालीस हज़ार पच्चीस, तैंतालीस हज़ार एक सौ पचास। तो ये आपके लिए सिंपल छोटे से टारगेट है पांच, जिनके लिए आपको इस रेंज में खरीदना है। दूसरा तरीका है एग्रेसिव ट्रेडर्स का, अगर आप बयालीस आठ सौ नहीं तोड़ते हैं तो आप एक चांस खरीदने का ले सकते हैं।
हम्म
स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस बयालीस आठ सौ का, अगर मैं बार बार कर रहा हूँ बयालीस आठ सौ के बाद दे दीजिए एक बार अगर जाता है तो। तैंतालीस हज़ार पच्चीस, तैंतालीस एक सौ पचास दो छोटे टारगेट हैं, तैंतालीस दो सौ, दो सौ पचास और तैंतालीस तीन सौ तीन मीडियम टारगेट हैं, तैंतालीस तीन सौ पचहत्तर, चार सौ पच्चीस, चार सौ पचहत्तर, ये सारे टारगेट ऊपर की तरफ के बनते हैं खरीदारी करने के लिए।
ठीक है।
जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं यहाँ पर भी इसी शॉर्ट करने के लिए परफेक्ट जगह तो तैंतालीस चार सौ पाँच सौ की रेंज में, पिछले पाँच दिनों से हमने वहाँ अटेम्प्ट किया और टिक नहीं पाए, ठीक है, तो वहाँ मिले तो कहना ही क्या, लेकिन वहाँ साढ़े चार सौ पॉइंट दूर कौन आज सोचता कि इतना बढ़ेगा।
हम्म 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 राइट, हम्म
वीकली एक्सपायरी के दिन आखिर में अगर जो जोश खा के पहुँच जाए वहाँ पर तो बेचना तो चाहिए। अभी आप तैंतालीस हज़ार दो सौ से तैंतालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर चार सौ की रेंज को शॉर्ट पोजीशन बनाने के लिए मानकर चलें, <clears throat> मूड माहौल देखकर डिसाइड करें। तैंतालीस छः सौ का स्टॉप लॉस होगा कल के हाइस के ऊपर। टारगेट जो बनेंगे तैंतालीस हज़ार पच्चीस, बयालीस नौ सौ पचास, बयालीस आठ सौ पचास, तीन छोटे टारगेट है, बयालीस सात सौ, बयालीस छः सौ पच्चीस और बयालीस पाँच सौ।
हम्म
थैंक यू. बस।
ठीक है सर, ओके। तो ये आपके लिए सारे लेवल सामने आपके। बैन लिस्ट में कोई स्टॉक है नहीं अभी तक, बट है इस हफ्ते की, इस सीरीज की पहली, इस साल की पहली एक्सपायरी। बाकी डेटा तो आपने समझा दिया, वायदा कारोबार के इंपॉर्टेंट डेटा।
नीचे की तरफ एक ही लेवल इंपॉर्टेंट है, अठारह हज़ार छिहत्तर लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, हाईएस्ट है, ये सपोर्ट का काम करेगा।
जी।
ऊपर एक ही लेवल इंपॉर्टेंट है दीप, अठारह एक सौ।
हम्म।
अठारह एक सौ के ऊपर निकल कर टिकेंगे तो एक पॉइंट वहाँ से तेजी गिनना है।
जी।
अठारह एक सौ के नीचे ट्रेड करना शुरू करेंगे तो वहाँ से मंदी गिनना है फ्रेश आज के लिए। जितने हैं उतने तो हैं ही हैं।
हम्म।
अठारह एक सौ के कॉल्स पर एक करोड़ पाँच लाख शेयर राइटर्स बैठे, तिरानवे लाख शेयर कल ही जुड़े दीप। तो मतलब कॉल राइटिंग तो खैर दबा के हुई है, अठारह एक सौ से अठारह दो सौ की रेंज में दबा कर कॉल राइटिंग हुई।
हम्म। कॉल रेटिंग हुई है।
<clears throat> क्या चीज़ शॉर्ट स्क्वीज कर सकती है अभी तक नहीं दिख रही, except put call ratio.
हम्म। हाँ।
Dow future ही जोकर इन द पैक है।
ड्राइवर है। <laughs> हाँ।
डाउ फ्यूचर नहीं सुधरेंगे कॉल राइटर भारी पड़ेंगे, नहीं उठने देंगे।
तो हम भी नहीं भारी पड़ेंगे, नहीं उठने देंगे।
और डाउ फ्यूचर अगर जैसी घूमे तो फिर कॉल राइटर को डर लगेगा कि चलो हम ओवर सोल्ड है, काटना तो बनता है।
हम्म।
सो एक ही चीज़ आज के लिए डाउ फ्यूचर्स, एकदम एक आंख उधर लगा के रखो ऐसा, और दूसरी आंख से आपको Nifty देखना है।
ठीक।
बहुत क्लियर है ये, क्योंकि बाकी तो कोई कुछ है ही नहीं ना आपके पास, न एफ आई की बाइंग है, न कोई आपको फेड साहब ने कोई अच्छा बोल दिया, तो क्या चीज़ से तेजी करो।
हम्म। नहीं है, नहीं बोला।
मूड तो ऐसा ख़राब है कल गिरने के बाद, लेने का तो मन ही नहीं है।
करेक्ट, करेक्ट।
तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही है सहारा डाउ फ्यूचर्स का, अगर ये सुधरे तो ही शॉर्ट कवरिंग आएगी, बाकी कुछ भी कर लो नहीं आएगी।
बाकी कुछ नहीं।
ओवरसोल्ड मार्केट और ओवरसोल्ड हो सकते हैं, आएगी शॉर्ट कवरिंग, समझो दो बजे आई, ढाई बजे आई, आपकी क्या काम की, उसके पहले पता चला सौ पॉइंट और निकाल दिए, करेक्ट।
करेक्ट। आपके क्या काम, प्रीमियम तो गया आपका।
सो इसलिए ऐसा इतना आसान भी नहीं कि ओवरसोल्ड मार्केट है मतलब शॉर्ट कवरिंग आएगी चौड़े होके, कोई बड़ी बात नहीं।
हम्म। करेक्ट सर।
प्लस पीटा हुआ मार्केट है, कल एक बार गैप से खुलेंगे तो तुरंत एक बार तो सेलिंग आती आती है।
हम्म।
आप देखो डाउ एस जी धीमे धीमे ख़त्म ही कर रहा है सारा गेंस जितना है, तो इतना इजी नहीं है तेजी होना भी।
हम्म।
शॉर्ट्स होंगी अगर डाउ फ्यूचर्स कवर हुए तो शॉर्ट कवरिंग होगी, ठीक है।
समझ गया। तो हम्म।
अब आइए बैंक Nifty, तैंतालीस हज़ार मेक और ब्रेक लेवल एक ही है दीप, तैंतालीस हज़ार के पुट पर चौंतीस लाख शेयर हैं, कॉल्स पे इकतालीस लाख शेयर है और आप उससे थोड़ा सा नीचे बंद हुए।
हम्म।
बयालीस आठ सौ तैंतालीस हज़ार, बयालीस आठ सौ के नीचे और ख़राब, तैंतालीस हज़ार के ऊपर टिके तो थोड़ी सांस ले सकते हैं लंबी आप, बाकी तो मामला गड़बड़ी है।
हम्म। हम्म।
तैंतालीस तीन सौ, तैंतालीस चार सौ की रेंज में गलती से बैंक Nifty आए, वहाँ जितनी लॉन्ग पोजीशन आप कम कर सकते हैं करना चाहिए, बस ये है आपके लिए
हम्म। ठीक है, चलिए। अच्छा, थोड़े स्टॉक्स पर आपकी बात करनी है, और स्टॉक्स पर मैं बात करूं उससे पहले आप स्पेशल स्टॉक लेकर आ रहे हैं सर हमारे लिए?
जी। हाँ, आज एक मैं पिक ऑफ द ईयर और दे रहा हूँ।
हाँ, पिक ऑफ द ईयर
अभी तो नया साल का पहले ही हफ्ता चल रहा है तो दिया जा सकता है।
दिया जा सकता है, ऑफ कोर्स सर, माना जाएगा।
हाँ हाँ, कल कुछ अच्छे डेवलपमेंट हुए, उसे एक स्टॉक बढ़िया ख्याल में आया तो मैंने कहा कि चलिए इन्वेस्टमेंट के लिए लिहाज से एक बढ़िया स्टॉक बन सकता है, तो हम नौ बजे आपको
हाँ। हम्म। बिल्कुल सर, चलिए नौ बजे का करिए इंतजार। पिक ऑफ द ईयर आ रही है अनिल जी की तरफ से। बट अपडेट्स आए कुछ और फाइनेंशियल कंपनीज है सर, बजाज फाइनेंस, इनके अपडेट्स में कुछ खास दिखा आपको?
on the face of it आप देखेंगे तो साल दर साल आपको बहुत अच्छी बढ़त दिखेगी कि सत्ताईस परसेंट ए यू एम बढ़ा है, इकतालीस परसेंट डिपॉजिट बुक बढ़ी है, लेकिन डिटेल में जाके देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ए यू एम की ग्रोथ बड़ी मतलब ऐसी कोई दमदार नहीं है। आ, मुझे लगता है कि थोड़ा बजाज फाइनेंस का स्टॉक नेगेटिव ही रिएक्ट करना चाहिए इस पर, तो गिरने के चांस ज़्यादा है बजाय बढ़ने के। नो डाउट बजाज फाइनेंस को चाहने वाले भी बहुत हैं, लेकिन इस स्टॉक की खास बात है कि ये नंबर्स पर रिएक्ट करता है और नंबर्स में अगर आप देखेंगे तो ऐसे नंबर्स नहीं है जिनको देखकर आप एकदम कूद पड़े कि वाह क्या नंबर्स हैं।
हाँ।
तो आई थिंक थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ी बिकवाली बजाज फाइनेंस में हो सकती है नंबर्स के दम पर। आरबीएल बैंक नंबर्स बहुत बढ़िया हैं, हर एक पैरामीटर्स पे आप देखेंगे तो नंबर्स अच्छे हैं, लेकिन स्टॉक भी अब 115 वाला नहीं है आरबीएल, अब 180 वाला है, है ना।
हम्म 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 yes sir यस सर, सौ के भी नीचे एक बार तो आ गया था।
एक क्वार्टर पहले 115 रुपये चलता था, 100 के नीचे भी गया है। सो आरबीएल बैंक पुरानी ग्लोरी पर वापस सॉरी ग्लोरी तो बहुत दूर की बात है।
हाँ। <laughs> अभी तो सालों तो मल्टीपल्स में ग्रो करना पड़ेगा
हम्म, देखो कभी कभी गलत चीज़ जब निकल जाती है ना मुँह से तो अपने आप है ना सिस्टम भी आपको ठीक करने की कोशिश करता है।
खुद ही सबकॉन्शियसली
तो पुरानी इज्जत वापस से पाने की कोशिश कर रहा है, तो इसलिए हो सकता है थोड़ा सा रिएक्शन दे, क्योंकि कल तीन साढ़े तीन परसेंट बढ़ा हुआ है, लेकिन नंबर्स ठीक है।
हम्म
अगर प्राइस सेक्शन को हटाकर देखें तो आरबीएल बैंक के नंबर्स सेटिस्फाइड करने हैं, नंबर वो है।
सेटिस्फाइंग है, ठीक है।
बाकी मैरिको नंबर अच्छे हैं, वैसे देखा जाए तो जिस तरह का गाइडेंस दिया था वैसे नंबर आए, लेकिन उन्होंने ऑलरेडी बताया ही था कि हम नंबर्स अच्छे देंगे, तो I don't know stock कैसे रिएक्शन देगा, लेकिन उम्मीद के मुताबिक ही नंबर आप कह सकते हैं।
हम्म उम्मीद के मुताबिक ठीक है। तो कुछ ज़्यादा खास नहीं है इनफैक्ट तीनों अपडेट्स में कुछ ऐसा खास आपको देखा नहीं।
ऐसा खास कुछ नहीं है।
हम्म
नहीं, अगर तीनों अपडेट में जो मुझे आप पूछेंगे तो मुझे लगता है कि बजाज फाइनेंस कमज़ोर होना चाहिए।
हम्म कमज़ोर होना चाहिए, ओके।
हाँ, मतलब इन नंबर्स के दम पे आपको सवाल है क्या आप खरीदेंगे?
हम्म हम्म हम्म
नहीं। क्या आप बेचेंगे? शायद हाँ।
शायद। हम्म तो वो वो ज़्यादा
हाँ, बेचने का केस बनता है, खरीदने का नहीं बनता।
गॉट इट, ओके। तो ये है आपके लिए कुछ अपडेट्स। आइए और अपडेट्स जानते हैं, और खास अगर आपको स्टॉक चाहिए तो नौ बजे का करें इंतजार, पिक ऑफ द ईयर आ रही है आपके लिए, बट तब तक हमारी टीम से करते हैं बातचीत। कुशल, अरमान और साथ ही आशीष। मॉर्निंग कुशल, बताएं ट्रिगर्स, खबरें क्या कह रही हैं आज?
मॉर्निंग दीप, ट्रिगर्स के लिहाज से डीएफएम फूड्स आज फोकस में रहने वाला है क्योंकि इसका जो डीलिस्टिंग के लिए काउंटर ऑफर है वो आज बंद हो जाएगा। साथ ही 11 बजे केमिकल और फर्टिलाइजर पर संसद की स्थायी समिति की बैठक भी होने वाली है। इनफैक्ट यहाँ पर एमएनएम फाइनेंस फाइनेंशियल सर्विसेज इस पर नज़र रखिए क्योंकि यहाँ पर जो 22 सितंबर को आरबीआई ने आउटसोर्सिंग अरेंजमेंट द्वारा रिकवरी पर प्रतिबंध लगाए थे उसको इन्होंने हटा दिया है। तो फाइनली एक एमएनएम फाइनेंस के लिए राहत की खबर आती हुई दिख रही है। मैरिको यहाँ पर बिजनेस अपडेट आया है, ऐसा सर ने भी इसका पूरा विश्लेषण भी किया है अभी, और जो डिटेल्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। क्यू थ्री में consol revenue growth low single digit में आती हुई दिखी है सालाना आधार पर, पर भारत में business volume growth mid single digit में आती हुई नजर आ रही है। डेफिनेटली इनपुट की जो कीमतें हैं उसमें कुछ स्थिरता लौटी है, बट आगे चलकर देखना होगा कि किस तरह से यहाँ पर ये प्रदर्शन करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नंबर्स मैरिको की तरफ से नहीं है। अदानी पोर्ट्स एंड सेस यहाँ पर फोकस रखिए। दिसंबर में जो कार्गो वॉल्यूम्स हैं वहाँ पर 25.1 एमएमटी के ये वॉल्यूम्स आते हुए दिखे हैं और अगर आप कार्गो वॉल्यूम्स देखेंगे तो वो आठ परसेंट बढ़ते हुए दिखे हैं अप्रैल से दिसंबर महीने के बीच। आईआरबी इंफ्रा, यहाँ पर बोर्ड ने शेयर विभाजन को मंजूरी दे दी है। एक शेयर जो है दस शेयर में विभाजित होता हुआ दिखेगा, तो ये मंजूरी फाइनली अब आईआरबी इंफ्रा के लिए आती हुई दिख रही है। बीएफ इन्वेस्टमेंट्स पर भी नजर रखिए। डिलिस्टिंग प्रस्ताव के लिए बोर्ड द्वारा जो मंजूरी है मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली है, तो अब यही देखना है कि यहाँ पर आगे चलकर जो नेक्स्ट सेट ऑफ डिसीजंस हैं इसके लिए क्या बनते हैं। बट नालको पर भी फोकस रखिए क्योंकि 17 जनवरी को यहाँ पर अंतरिम डिविडेंड पर बोर्ड बैठक होती हुई दिखेगी, तो नालको इस वजह से भी हाईलाइट रहेगा।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट खबरें और ऑफकोर्स आईआरबी इंफ्रा पर रखें नज़र, एक शेयर का अब दस हिस्सों में विभाजन होने वाला है। अरमान, मॉर्निंग, बताएं कौन सी खबरें आप लेकर आए हैं?
जी बिल्कुल, सबसे पहले एचपीसीएल पर ध्यान रखिएगा क्योंकि इन्होंने जो पेट्रोकेमिकल्स बिजनेस में कंपनी ने शुरुआत की है और एचपी ड्यूरापोल जो ब्रांड्स पॉलीमर्स के तहत जो प्री मार्केटिंग के तहत जो है उन्होंने शुरुआत की है। और एचपीसीएल राजस्थान रिफाइनरी लिमिटेड में अगर आप बात करेंगे वहाँ पर नो एमएमटीपीए कैपेसिटी वाले रिफाइनरी पेटकेम जो कैप, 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 कैपेसिटी है वहाँ पर ये बनाने वाले हैं। एनटीपीसी पर भी ध्यान रखिएगा क्योंकि सब्सिडरी एनजीईएल ने एचपीसीएल के साथ करार किया और ये करार इसलिए किया है क्योंकि जो प्रोजेक्ट डेवलपमेंट रिन्यूएबल प्रोजेक्ट्स के स्पेसिफिकली प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के लिए कंपनी ने करार किया है। 400 मेगावाट रिन्यूएबल पावर सप्लाई करेगी। एसजेवीएन जहां पे कैबिनेट से लगभग 2600 करोड़ के निवेश को मंजूरी मिलती हुई दिखी है और ये प्रोजेक्ट सालाना लगभग 1380 मिलियन यूनिट्स जो है वो उत्पादन करेगा। Tata coffee, CCL products, Tata consumer, इन कॉफ़ी स्टॉक्स पर भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि कॉफ़ी के दाम अगर आप देखेंगे कल तीन परसेंट गिरे हैं और ओवरऑल पूरे एक हफ्ते में देखेंगे वहाँ पे सात परसेंट गिरते हुए दिखे हैं। एयरलाइंस कंपनीज पर भी आपको फोकस रखना होगा क्योंकि एटीएफ की जो कीमतें हैं वहाँ पे लगभग 9450 प्रति किलो लीटर जो है वहाँ पर कटौती की गई है और ये कटी जो प्राइस है, प्राइस कटने के बाद वो एक जनवरी से लागू हो चुकी है। सीजी पावर, सीबीआई ने चार्जशीट फाइल की है और ये जो इसमें अगर आप कंपनी के उस समय के जो प्रमोटर गौतम थापर साहब और अन्य लोग हैं उनके खिलाफ जो ये चार्जशीट फाइल की गई है। और अंत में कुछ दो बल्क डील्स हैं जिसमें सोमानी सिरामिक्स की बात करेंगे जिसमें पीजीआईएम इंडिया म्यूचुअल फंड ने लगभग तीन लाख शेयर्स जो कि 0.7 परसेंट इक्विटी है वो खरीदी है। और एचपी एडेसिव की बात करेंगे जिसमें रेनू पिटी जो है उन्होंने लगभग 1.1 लाख, एक लाख के आसपास जो है वो शेयर्स 410 के आसपास के भाव पर खरीदे हैं।
ओके, तो खबरें हैं काफ़ी सारी, रिएक्शंस आएंगे ढेरों स्टॉक्स पर, पर साथ ही कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी इंटरेस्टिंग वाली भी, आइए जानते हैं इनके बारे में। एफआईआर। मॉर्निंग आशीष, पहले बताएं आज की टॉप ब्रोकरेज रिपोर्ट्स कौन सी हैं?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज सबकी नजरें अमेरिको पर हैं, तो यहाँ पर नोमुरा की तरफ से रिपोर्ट आई है, न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है, 506 की क्लोजिंग है, पाँच सौ नब्बे रुपये का टारगेट दिया है। यहाँ पर मान रहे कि डिमांड और सेल्स के लिहाज से देखें तो कमेंट्री थोड़ी सी जो है वीकर साइड पे देखने को मिल रही है, लेकिन मार्जिनली पॉजिटिव भी इस बात पर है कि ग्रीन शूट्स यहाँ पर डिमांड रिकवरी के लिए विजिबल आ रहे हैं, तो यहाँ पर फोकस रहेगा।
इसके अलावा नज़र रखिएगा आप टाटा पावर पर, कल यहाँ पर जो खबर आई थी इसके बाद मॉर्गन स्टैनली ने अपने व्यू में कोई बदलाव नहीं किया, अभी भी अंडरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हुए हैं। करीब एक वन एटी नाइन रुपीज़ के लक्ष्य के लिए दो सौ आठ के आसपास की क्लोजिंग है। बजाज फाइनेंस यहाँ पर भी अपडेट्स का असर आपको देखने को मिलेगा। सी एल एस से बिकवाली की राय दे रहे हैं, छः हज़ार पाँच सौ इकहत्तर की क्लोजिंग है, छः हज़ार रुपये का लक्ष्य दिया। मॉर्गन स्टैनली ने ओवरवेट की रेटिंग दी है, आठ हज़ार नौ सौ रुपये के लक्ष्य के लिए। जेफरीज होल्ड की राय दे रहे हैं, आठ हज़ार एक सौ साठ का लक्ष्य दिया है, लेकिन मैक्वारी लंबे समय से बेरिश हैं, अभी भी अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखे हुए पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये के लक्ष्य के लिए। इसके अलावा इंडिगो यहाँ पर गोल्डमैन सैक्स खरीदारी की राय दे रहे हैं इक्कीस सौ अस्सी रुपये के लक्ष्य के लिए। और साथ में एन टी पी सी यहाँ पर भी आपको नज़र रखनी है क्योंकि सी एल ए से खरीदारी की राय दे रहे हैं, एक सौ सड़सठ की क्लोजिंग, एक सौ अट्ठासी रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और मान रहे कि ग्रीन एनर्जी में अगर आप देखें तो बड़ा लीप लिया एन टी पी सी ने, तो यहाँ पर फोकस रहेगा। वैल्यूएशन भी अच्छी लग रही है, तो एन टी पी सी खरीदारी की राय एक सौ अट्ठासी रुपये के लक्ष्य के लिए।
तो ये है आपके लिए कुछ टॉप ब्रोकरेज रिपोर्ट्स। और भी रिपोर्ट्स हैं आशीष आपके पास?
दीपांशु, बहुत ढेर सारी रिपोर्ट्स हैं। एफएमसीजी कंपनीज, कंज्यूमर से जुड़े हुए बिजनेसेस पर सीएलएसए की एक्सटेंसिव कवरेज है, जहां पर ब्रिटानिया पर रिड्यूस की रेटिंग दी है, लेकिन जो लक्ष्य है वो 4200 से बढ़ाकर 4430 कर दिया है, 4235 की क्लोजिंग है। इसके अलावा एच यू एल यहाँ पर सी एल एस ए एक्यूमुलेट की रेटिंग दे रहे हैं, लेकिन जो लक्ष्य है वो उनतीस सौ पचास से घटाकर उनतीस सौ कर दिया है, पच्चीस सौ छत्तीस की क्लोजिंग चल रही है। ए बी फैशन सीएलएसए ने रेटिंग को कर दिया है अपग्रेड, पहले अक्यूमुलेट की राय दिया करते थे, अब खरीदारी की राय दे रहे हैं, लेकिन जो लक्ष्य है वो तीन सौ पचहत्तर से घटाकर तीन सौ पैंसठ कर दिया है, दो सौ अस्सी की क्लोजिंग चल रही है। वरुण बेवरेजेस सीएलएसए ने सिमिलरली अगर आप देखें तो रेटिंग को अपग्रेड कर दिया है, लेकिन जो लक्ष्य है वो बारह सौ से बढ़ाकर चौदह सौ पचास कर दिया, तेरह सौ नौ की क्लोजिंग है। इमामी पर भी अपग्रेड आया और जो लक्ष्य है वो पाँच सौ दस से घटाकर चार सौ पचहत्तर कर दिया है, चार सौ तेईस की क्लोजिंग है।
ओके, तो ये है ढेर सारी रिपोर्ट्स जिन पर आज आपको दिखेगा भरपूर एक्शन। इसी एक्शन को बढ़ाते हैं आगे और वक्त है हमारे सभी experts से मुलाकात करने का। लेते हैं pick of the day. Simi ji सुप्रभात, आज शुरुआत आप करें।
Very good morning Anil ji, very good morning Deepanshu.
Morning.
आज के लिए मेरा पिक ऑफ द डे होगा एक इंश्योरेंस कंपनी जी आई सी आर ई दो सौ के आसपास कल बंद किया था अनिल जी, और मुझे लगता है कि आज सुस्ती के साथ मार्केट खुलेगा तो थोड़ा बहुत लोअर लेवल्स पर ही मिलेगा, तो 196, 197 के आसपास मिल जाएगा, खरीद लीजिए 192 का स्टॉप लॉस के साथ। ऊपर में मुझे लगता है कि ये स्टॉक 210 से 215 का टारगेट आज ही के आज ही अचीव करेगा। अगर मार्केट का थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है तो भी करेगा, नहीं सपोर्ट मिलता है तो भी इसमें कोई मतलब बहुत ज़्यादा लॉस लगने वाला नहीं है। ये स्टॉक होल्डिंग में भी रख, रख, रखना चाहिए। अच्छा है स्टॉक जी आई सी आर ई खरीद कर चलेंगे 192 का स्टॉप लॉस के साथ, 210 215 का टारगेट।
ओके, तो एक सौ बानवे का स्टॉप लॉस, लेकिन खरीदने के लिए एक सौ छियानवे के आसपास मिले तो बढ़िया एंट्री पॉइंट होगा आपके लिए। किरण जी सुप्रभात, बताएं सर आपका pick of the day.
अनिल जी सुप्रभात Deep, very good morning. Anil ji बेचना है और बेचना है एशियन पेंट्स। एशियन पेंट्स में <clears throat> एक बेरिश पैटर्न बन चुका है और ये आश्चर्य की बात है, नॉर्मली जब ब्रेंट या Crude Oil नीचे चलता है तो एशियन पेंट्स को एडवांटेज होता है, पर इस बार ऐसा नहीं लग रहा है। चार्ट पे <clears throat> ब्रेंट क्रूड नीचे आते हुए भी ये स्टॉक नीचे आ रहा है, ये आश्चर्यजनक बात है। तो मेरा मानना है कि सप्लाई ओवरपावरिंग डिमांड, ये सिनेरियो बिल्कुल चार्ट पे दिखाई दे रहा है। तो मेरा मानना है कि आपको बेच के चलना चाहिए। 3032 का मेरा स्टॉप लॉस होगा, कैश लेवल्स की बात कर रहा हूँ। टारगेट्स के लिए शॉर्ट टर्म के लिए 2973, 2956 ये आजकल में देखने को मिल जाने चाहिए, पर काफी वीक है अनिल जी।
पेंट्स में बिकवाली करने की राय किरण जी की। वैसे किरण जी ये बताइए कि आज शाम का प्रोग्राम क्या है आपका, क्या कर रहे हैं आज?
अनिल जी कुछ नहीं।
अरे गजब है, हम तो आपके आने की सोच रहे थे, अब आप कुछ नहीं कर रहे तो फिर आके क्या फ़ायदा?
नहीं नहीं अनिल जी बिल्कुल हाजिर हूँ, आप बोलिए कब कहाँ कितने बजे।
नहीं, खातिरदारी कैसे करेंगे आएंगे तो फिर?
अनिल जी पिछले बार किया था उससे ज्यादा अच्छे करेंगे।
<laughs> तो फिर एक काम करिए, अब आने के लिए तो आपने इनविटेशन थोड़ा लेट दिया, आप ही जाकर आज थोड़ा चीयर अप करके इंडियन टीम को जिता दीजिए भाई।
हम्म हम्म हम्म
आज मैच आपके ही पुणे में। <laughs> तो हमने कहा कि चलो किसी को तो काम दे दिया जाए, तो पुणे में आज मैच जिताने का काम किरण जी। दो चार कॉल आपकी कम आएगी चलेगा सर, कोई दिक्कत नहीं, कल पिक ऑफ द डे नहीं भी देंगे तो भी चलेगा, लेकिन आज मैच जरूर जितवा दीजिए। तो आज पुणे में कल पहला वाला मैच तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग था, ज़बरदस्त था, तो उम्मीद करें कि इस ये वाला मैच भी जो आज पुणे में है मज़ेदार होगा।
हम्म बहुत बढ़िया था। हम्म मज़ेदार होगा।
आइए बंसल जी सुप्रभात, स्वागत है आपका, बताएं sir pick of the day.
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी, मेरा पिक ऑफ द डे है बिकवाली की राय है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स पर, जिसको सिमी जी प्यार से हल बुलाती हैं एच ए एल, तो हल को बेचना है। पच्चीस सौ पचहत्तर, ट्वेंटी फाइव सेवेंटी फाइव का स्टॉप लॉस लगाना है। ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फाइव से लेकर ट्वेंटी थ्री फिफ्टी के टारगेट जोन के लिए एच एल को बेचें। नीट क्लीन क्लियर रिवर्सल है, हाई कन्विक्शन सेल कॉल है। अपना रिस्क को पहले कैलकुलेट करें क्योंकि फ्यूचर के अंदर है मिनिमम लॉट बेचना पड़ता है, तो रिस्क को कैलकुलेट करें और उसके बाद ही ट्रेड को इनिशिएट करें।
ओके, तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हल ये है, इसे बेचेंगे तो मिलेगा अच्छा फल, ऐसा हम नहीं कहते, ऐसा सुमित जी कहते हैं।
सुमित जी कहते हैं।
सुमित जी ठीक है ये?
हाँ नहीं जी, बस मैंने खाली खरीदारी में फल सोचा था इसके अंदर।
<laughs> आजकल ऐसी कविता बनाओ कि दोनों तरफ काम आ जाए तेजी मंदी में। चार्ट्स में जैसे आपके सिग्नल रिवर्स होते ना, वैसे कविता में भी रिवर्स हो जाए। आइए पालवे साहब सुप्रभात, बताएं sir pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning everyone. Pick of the day में बाय करने की सलाह है और स्टॉक है जीएनएफसी। uh, पूरे सेक्टर में एक अच्छा बाइंग इंटरेस्ट बना हुआ है पिछले कुछ दिनों से और अगर हम इस स्टॉक को देखें तो ऑलमोस्ट एक करेक्शन के बाद यहाँ पे एक अच्छी सेकंड वीक यहाँ पे देखें कि हम एक अच्छी रिकवरी का ट्रेड यहाँ पे बनते हुए दिख रहा है। जिस तरीके से कल लॉन्ग बिल्टअप बने हैं, स्टॉक अब कंफर्टेबली यहाँ पे 570 के ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो हमें लगता है कि जिस तरीके की स्ट्रेंथ यहाँ पे नियर टर्म चार्ट पे बनी, जीएनएफसी एक अच्छा मोमेंटम कंटिन्यू कर सकता है। 600 से 610 तक के अपसाइड के टारगेट हम जीएनएफसी फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर रहे हैं। स्टॉप लॉस रखेंगे करीब 573 के आसपास।
ओके, जीएनएफसी कल भी रडार पर था और आज फिर से यहाँ पर अच्छी खरीदारी के संकेत आते हुए दिख रहे हैं स्टॉक के लिए। आइए अब सुमित जी बताएंगे अपनी पसंद का शेयर। सुमित जी बताएं क्या बेचेंगे?
नहीं अनिल जी, मैंने खरीदारी वाला स्टॉक सिलेक्ट किया है।
आ क्या बात है, वेरी नाइस, बताएं सर।
<laughs> आ, कल अनिल जी डिवीज लैब के अंदर मोमेंटम बना था, तो डिवीज लैब में मेरे को ऐसा लग रहा है कि यहाँ से बाउंस बैक के और पुल बैक के संकेत मिल रहे हैं, तो डिवीज लैब के अंदर खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चले, क्योंकि जस्ट अभी पुल बैक और बाउंस बैक का शुरुआत हुआ है। 3360 ये स्टॉक का नीचे में सपोर्ट है, तो ये स्टॉप लॉस बनेगा 3360। और यहाँ से डिवीज लैब में जो पहले गिरावट देखने को मिला उसका पुल बैक और बाउंस बैक देखने को मिलना चाहिए, तो पुल बैक और बाउंस बैक में जो ऊपर के टारगेट होंगे 3525 का पहला टारगेट होगा, 3550 का दूसरा टारगेट होगा। डिवीज लैब में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा 3360 के स्टॉप लॉस से 3525, 3550 के टारगेट्स के लिए।
ओके, तो डिवीज लैब है आपके लिए आज पसंद का शेयर सुमित जी की तरफ से। आइए सेठी साहब से भी जाने उनकी पसंद का शेयर। सुप्रभात सर, बताएं pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu.
Morning sir.
Anil ji, कल इंटरनेशनल क्यूज तो ओवरनाइट तो अच्छे ही थे, काफी अच्छे तेजी के साथ यूएस के मार्केट्स बंद हुए और आज भी हम देख रहे हैं एशिया पॉजिटिव है, हालांकि डाउ फ्यूचर्स में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग है कल की तेजी के बाद, बट चूंकि कल हम अच्छे खासे ऑलरेडी करेक्ट हो चुके हैं तो मुझे लगता है बाजार में आज रुझान पॉजिटिव रहना चाहिए।
हम्म
तो एक कॉन्ट्रेरियन बेट है पिक ऑफ द डे। मुझे लगता है आज टाटा स्टील में खरीदारी करनी चाहिए, 115 के लेवल्स पे बंद हुआ है और उसके दो कारण है। एक तो कल सब स्टील कंपनीज ने 2000 रुपए प्रति टन स्टील के प्राइसेस बढ़ाए हैं, भारतीय डोमेस्टिक स्टील कंपनीज ने, तो उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट देखना चाहिए। और दूसरा खबरें आ रही कि चाइना में प्रॉपर्टी मार्केट को बूस्ट करने के लिए, स्टेबलाइज करने के लिए वहां पे कोई स्टिमुलस का अनाउंसमेंट हो सकता है, तो उसका भी फायदा इमीडिएटली या इनडायरेक्टली मेटल सेक्टर को होता है। तो मुझे लगता है आज मेटल सेक्टर कल की गिरावट के बाद अच्छा करना चाहिए। तो टाटा स्टील में खरीदारी करने की सलाह, 121 का टारगेट, 111 का स्टॉप लॉस।
के तो टाटा स्टील ये है खरीदारी करने की राय। कल देर शाम खबरें आई भी है कि आ, स्टील के दाम बढ़ाए गए सेल की तरफ से भी और बाकी स्टील कंपनियों की तरफ से भी, तो ये एक पॉजिटिव है।
हम्म।
बट ये थोड़ा सरप्राइजिंग भी लगा है लोगों को कि
एक्चुअली समझ में नहीं आ रही ये हुआ कहाँ, कहाँ सडनली कहाँ से आ गई ये मूव, क्योंकि वैसे तो देखें हाँ।
हाँ हाँ, क्योंकि वैसे डिमांड देखा जाए तो ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी दाम बढ़ाए हैं।
हम्म।
वो दाम क्या कॉस्ट बढ़ने की वजह से बढ़ाए हैं या क्यों है वो देखने वाली बात होगी। लेकिन हाँ, दाम बढ़ाने की खबर ज़रूर है जो सेठी साहब ने भी कही है, और ये पॉजिटिव है मेटल स्टॉक्स के लिए, स्टील स्टॉक्स के लिए, माफ़ कीजिएगा।
हम्म।
सेठी साहब बताएं सर, इसके अलावा कौन कौन से स्टॉक्स हैं आपके रडार पर?
चार स्टॉक और है अनिल जी, जिसमें दूसरा स्टॉक भी वापस एक मेटल स्टॉक है और स्टील स्टॉक है। जिंदल स्टील एंड पावर में भी खरीदारी करने की सलाह है फॉर द सेम रीजन. पाँच सौ पिचासी पे कल बंद हुआ है, छह सौ का टारगेट, पाँच सौ पिचहत्तर का स्टॉप लॉस। थर्ड स्टॉक थोड़ा डिफरेंस हो गया अपना, आपको थोड़ी देर पहले सुन रहा था। मुझे लगता है आज बजाज फाइनेंस में तेजी करनी चाहिए। एक तो स्टॉक क्वालिटी वाइज तो बहुत ही अच्छा है, फंडामेंटल्स बहुत अच्छे लगते हैं, और मैं जो अभी रिपोर्ट आ रही थी उसमें मेरा तो झुकाव मॉर्गन स्टैनली और जेफरीज की तरफ है इस स्टॉक के प्रति। दमदार कंपनी, और कल जो अपडेट्स है मुझे अच्छे लग रहे हैं अपडेट्स, और स्टॉक में वैसे भी अच्छा खासा स्ट्रेंथ देखा जा रहा है। कल की गिरावट में हालांकि थोड़ा जरूर करेक्ट हुआ स्टॉक, बट मुझे लगता है इस स्टॉक में खरीदारी की जा सकती है। 6700 का टारगेट, 6520 का स्टॉप लॉस। चौथा स्टॉक अगेन जो स्टॉक का अपडेट दिया है अडानी पोर्ट्स ने, जो ग्रोथ दर्ज करी है उसका फायदा होना चाहिए, तो उसमें खरीदारी करने की सलाह 807 पे बंद हुआ, 825 का टारगेट और 800 का स्टॉप लॉस। और फाइनली एक स्टॉक कॉमन हो गया राजेश पालविया जी के साथ, जीएनएफसी। कल जो खबरें भी अपने रिपोर्ट भी चैनल पे आई थी कि टीडीआई के प्राइसेस पिछले एक महीने में 15 से 20% बढ़े हैं और ये टीडीआई का सोल मैन्युफैक्चरर है भारत में। मुझे लगता है आज जब सेंटिमेंट्स पॉजिटिव है तो और तेजी बननी चाहिए। कल की गिरावट में भी इस स्टॉक में स्ट्रेंथ थी, तो 580 पे बंद हुआ, 595 का टारगेट है और 570 का स्टॉप लॉस।
ओके, तो ये है आपके चार और स्टॉक्स जहां पर खरीदारी करने के लिए आए, JSPL, Bajaj finance, Adani port और जीएनएफसी। अदानी पोर्ट के लिए भी डेटा आते हुए दिखे उनके उसके दम पर, और जीएनएफसी अभी अभी पालिया साहब ने भी रिकमेंड किया है, कल भी हमारे रडार पे था ही, और आज फर्टिलाइजर और केमिकल स्टॉक से रिलेटेड एक और इंटरेस्टिंग और बड़ी खबर है भी दीप, आज वो एक मीटिंग भी तो होने वाली है ग्यारह बजे, केमिकल और फर्टिलाइजर पर संसद की स्थायी समिति की बैठक होने जा रही।
हम्म, केमिकल, एग्रोकेमिकल सेक्टर। हम्म
देखते हैं वहाँ क्या कुछ निकल कर आता है। आपको याद होगा कुछ ही दिन पहले हमने एक एक्सक्लूसिव खबर भी की थी, और वो ये कि इस बार बीस रुपये दाम फर्टिलाइजर के बढ़ाने की तैयारी में है सरकार। तो फर्टिलाइजर कंपनियों के में जो सारा एक्शन शुरू हुआ है वो उसके बाद, उस खबर के बाद में आपने देखा किस तरह से सारे स्टॉक्स बढ़ते हुए नजर आए।
हम्म आ गया।
जीएनएफसी तो आपने दिया ही है, लेकिन आज सेठी साहब ये ग्यारह बजे केमिकल और फर्टिलाइजर्स पर संसद की स्थायी समिति की बैठक भी है। ओवरऑल क्या व्यू निकाला जाए सर?
देखिए अनिल जी, ऐसे भी इस सेक्टर पे मैं बुलिश हूँ। हाल ही में मैंने कई सारे स्टॉक्स रिकमेंड करे हैं, जैसे चंबल फर्टिलाइजर, कोरोमंडल इंटरनेशनल, और वैसे भी बजट के पहले आमतौर पे जो बजट में पॉजिटिव जिसके लिए अनाउंसमेंट्स आता है उसमें one of the most important sectors is fertilizers, because ये किसानों को इम्पैक्ट करता है, एग्री इकोनॉमी को बूस्ट करता है। तो मुझे लगता है फर्टिलाइजर एज ए सेक्टर अच्छा ही करना चाहिए यहाँ से। और मेरी जो पसंदीदा स्टॉक्स है जीएनएफसी तो मैंने अभी रिकमेंड किया, बाकी चंबल है, कोरोमंडल है, इन दोनों पे भी बुलिश हूँ। और मैंने आरसीएफ है, फिर आरसीएफ तो निचले लेवल्स पे रिकमेंड किया, अच्छी तेजी हुई है। बाकी फैक्ट है, एनएफएल है, ये सब अच्छा कर रहे हैं। तो मुझे लगता है जिनके पास है उनको बिल्कुल बने रहना चाहिए। और आज की इस मीटिंग के आ, मुझे लगता है सम पॉजिटिव आउटकम आने चाहिए और सेक्टर बिल्कुल फोकस में रहना चाहिए।
ओके, तो ये है आपके लिए सेठी साहब की तरफ से कुछ पिक्स और ऑफ कोर्स फर्टिलाइजर पूरे पैक में ही आपको रखनी है नज़र। जीएनएफसी की भी बात कर ही रहे थे सर, बाकी भी फर्टिलाइजर स्टॉक्स आज रेडार पर रहेंगे। आइए कुछ और काउंटर्स हैं जहां पर आपको रखनी नज़र आज के लिए, जहां पर हमारे एक्सपर्ट से व्यू लेना ज़रूरी है। <clears throat> आईआरबी इंफ्रा, सेठी साहब इस पर एक बार राय दें, हमारे भी रेडार पर रहा है। ऑफकोर्स वन इस टू टेन का स्टॉक स्प्लिट होने वाला है सर।
मैं बहुत जबरदस्त रिटर्न्स दिए पिछले कुछ महीनों में और ये अनिल जी की शायद दिवाली पिक थी इस बार और स्टॉक ने बहुत ही दमदार प्रदर्शन किया है। और बाकी वैसे भी इंफ्रास्ट्रक्चर एक और ऐसा स्पेस है जहां पे मैं बुलिश हूँ और कई सारे स्टॉक्स मैंने भी रिकमेंड करे हैं। आईआरबी इंफ्रा ऐसे भी तेजी के मूड में है, तेजी के बिल्कुल तेजी चल रही है। और बाकी ये जो स्टॉक स्प्लिट है वन इज टू टेन, तो अब ये स्टॉक जब तीस रुपए, इकतीस, बत्तीस रुपए पे स्प्लिट के बाद दिखेगा तो और ज्यादा सस्ता लगेगा, खास करके रिटेल निवेशकों को जो कि फेस वैल्यू वगैरह ज्यादा देखते नहीं है। तो मुझे लगता है फिर इसको पचास रुपए होने में भी बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो मुझे लगता है जिन्होंने लिया है बिल्कुल होल्ड करें और कोई गिरावट में आए तो ऐड करना चाहिए। अच्छी ऑर्डर बुक है, अच्छे ऑर्डर इनफ्लोज है और सरकार का पूरा पूरा फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर पे। फिर हाल ही में जो टोल कलेक्शन के डेटा है वो भी काफी एनकरेजिंग है। तो ये कंपनी भी one of the leading companies है जो टोल कलेक्शन के लिए जिससे फायदा होता है इनको। तो ऑल इन ऑल बुलिश हूँ और होल्ड करने की सलाह, गिरावट में खरीदारी करें।
ओके, तो ये है आपके लिए आईआरबी इंफ्रा, होल्ड करिए, गिरावट में खरीदारी भी करिए। ये आपके काउंटर, ये आपके रेडार में रहना चाहिए काउंटर, मूव इस पर आ सकती है। मूव आपको आती हुई दिख सकती है नालको पर भी। आ, वैसे तो हम देख रहे हैं मेटल्स पे थोड़ा रुझान उतार चढ़ाव वाला बना है, कल फिसले थे बट प्राइसेस ऊपर गए हैं, बट यहाँ पर अंतरिम डिविडेंड पर विचार करने जा रही है। सत्रह जनवरी को कंपनी की बोर्ड बैठक भी है। पालिया साहब एक बार जरा नालको का चार्ट देखें सर, आ, बताएं क्या करना है इसमें।
जी, स्टॉक में जो अपमूव बना था ऑलमोस्ट स्टॉक ने 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास से रेजिस्टेंस लेके वहां से एक करेक्टिव मूव जरूर बनाया। शॉर्ट टर्म चार्ट पे देखें तो स्ट्रेंथ बिल्कुल यहाँ पे बनी हुई है, एक करेक्टिव मूव जरूर देखने को मिला, लेकिन स्टॉक अपने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया अस्सी रुपए के आसपास ट्रेड करते हुए दिख रहा है। हमें लगता है अगर ये अस्सी रुपए के लेवल को होल्ड आउट करता है तो यहाँ से वापस से एक अपसाइड का ट्रेड यहाँ पे आते हुए दिख सकता है। तो एटी रुपीज को देखेंगे ओपनिंग के बाद अगर इसके नीचे फिसलता है तो थोड़ा प्रॉफिट टेकिंग टुवर्ड्स 76, 75 की तरफ आते हुए दिख सकता है। बट अगर, अगर आज ओपनिंग में, ओपनिंग के बाद अगर ये अस्सी रुपए को होल्ड आउट करता है तो हमें लगता है वापस इसमें मोमेंटम 84, 86 की तरफ बढ़ते हुए दिख सकता है। तो ओवरऑल शॉर्ट टर्म सेटअप के हिसाब से अभी भी पॉजिटिविटी यहाँ पे बनी हुई है। एक करेक्टिव फेज जरूर देखने को मिला, लास्ट दो सेशन में एक प्रॉफिट टेकिंग हुई है, बट हमें लगता है कि आज की ओपनिंग के बाद इसको वापस से रिव्यू करना चाहिए एटी रुपीज के लेवल।
ओके, तो ये है आपके लिए नालको, जिस पर रखे नज़र, अंतरिम डिविडेंड पर करने जा रहा है विचार।